कौन सा सप्प्राइज लाने वाले हैं पारस और माहिरा? आखिर होली पर क्या है पाहिरा फैंस के लिए बेहत खास? और क्या आसिम और हिमानशी के सौंग से क्लाश होने वाला है पाहिरा फैंस का ये रुमांटिक सौंग? वेल क्या है पूरी बार आईए जानते हैं वेल लगता है इस साल बिग बॉस्टेरा के लव वर्ड पारस छापरा और मायरा शर्मा पूरी तरह से तयार है आपकी होली को बेहत रंगीन बनाने के लिए मायरा शर्मा ने एक बार फिर एक पोस्ट किया है जिसमें उन्होंने अपने पोस्टर को रिलीस किया है सोशल मीडिया पर जहां मायरा ने अपने पोस्ट के डेट को ब्लॉक करने के लिए कहा है जी हां आपके बिग बॉस सेरा के पाहिरा आने जा रहे हैं धेड़ सारे धमाकों के साथ वैल पारस शाबरा और मायरा शर्मा अपने अपकमिंग सिंगल बारिश के पोस्टर को फाइनली रिलीस कर चुके हैं वेल आपको बता दे कि बारिश का पोस्टर पहले भी रिलीज हो चुका है, लेकिन इस बार पोस्टर के सबी चीज़ें काफी ज़ादा रिफीलिंग है जिसमें अब आपको फाइनली सौंग का रिलीज डेट भी पता चल चुका है आपको बदा दे कि ये सॉंग दस मार्ट दोहजार बीज यानि की होली के दीन रिलीज होगा बात करें अगर मायरा शर्मा की तो उन्होंने अपने इंस्टाग्राम का सहारा लेते हुए अपने पोस्ट को कैप्शन किया अगर पोस्टर की बात करें तो इस पोस्टर में पारस और मायरा की फुल लेंद पिक्चर रखी गई है जहां दोनों एक दूसरे का हाथ था में दिखाए दिये वेल इतना ही नहीं पारस और मायरा इस पिक्चर में पूरी तरह से एक दूसरे की आँखों में घूम दिखाए दिये वहीं पोस्टर के बैग्राउंड और पारस और मायरा के कॉस्ट्यूम से ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये सॉंग एक रोमांटिक वीडियो होगा वैसे आपको याद दिला दे कि बिग बॉस 13 के घर में जाने से पहले पारस शाबरा आक्ट्रस अकांचापूरी को डेट कर रहे थे लेकिन बिग बॉस 13 के घर में जाने के बाद से पारस ने अपना मन बदल लिया वहीं उनकी क्लोजनेस उनकी को कंटेस्टिन यानिकी मायरा शर्मा से बढ़ गई वहीं इस कपल की तरह एक और कपल बिग बॉस तीरा के घर में उभर कर सामने आया है जो है आसिमानशी एक ए आसिम रियाज और हिमानशी खुराना का वैल आपको बताते कि इन दोनों का भी जल्दी एक सिंगल आने वाला है वहीं आप तक इस सिंगल की ज़्यादा बाते सामने तो नहीं आई है लेकिन कहां ये जा रहा है कि इनका ये सौंग 18 मार्च को रिलीज होगा वहीं आसिम रियाज जल्दी जाकलिन फर्नांडस के साथ भी एक सिंगल में नजर आने वाले हैं जिसका नाम है मेरे अंगने में और ये सिंगल रिलीज होगा 8 मार्च 2020 को वैसे ये तो हुई आपके चहीते सितारों की बात लेकिन टेलिविजन के ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहे टेली मसाला